मेरी आज की तीसरी घोषणा इसी से जुड़ी हुई है। वो सारी कंपनियां जिनका टर्नओवर 500 करोड़ से ऊपर है, उनको अब trade receivables e discounting system यानी TReDS T R E D S platform पर लाना जरूरी कर दिया गया है, ताकि एमएसएमई को कैश फ्लो में दिक्कत ना आए। जैसा कि आप में से बहुतों को पता होगा कि ट्रेड्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पर कुछ एसएमईज है, सरकार के कुछ पीएसयूज भी है, कुछ बैंक भी है और देश की कुछ कंपनियां भी जिनको लघु उद्योग अपना सामान सप्लाई करता है वो भी है। अब सरकार विस्तार विस्तार को और बढ़ाने जा रही है। सरकार के सारे पीएसयूज को निर्देश दिए गए हैं कि वो ट्रेड्स पर आए और अपने से संबंधित उद्योग को भी ट्रेड्स पर लाने के लिए प्रोत्साहित करें। अब 500 करोड़ रुपए से ज्यादा के टर्नओवर की कंपनियों के ट्रेड से जुड़ने का फायदा क्या होगा, ये मैं आपको विस्तार से समझाना चाहता हूं। मान लीजिए ये जो बड़ी कंपनी है उसने किसी लघु उद्यमी से 10 लाख रुपए की कुछ खरीदारी की है। उस उद्यमी के पास सप्लाई ऑर्डर की कंफर्म रिसीट भी है और सप्लाई की भी है, लेकिन किसी वजह से वो बड़ी कंपनी जब पेमेंट नहीं करती तो मेरा ये लघु व्यापारी तो फंस जाता है। उसके लिए तो 10 लाख रुपए एक बहुत बड़ी बात होती है। ऐसे में उस छोटे व्यापारी की मदद करेगा ये ट्रेड्स प्लेटफॉर्म। वो इस प्लेटफॉर्म पर उस बड़ी कंपनी से मिली हुई कंफर्म रिसीट या बिल को उस प्लेटफॉर्म पर वो ऑनलाइन अपलोड कर दे सकता है। इस बिल के आधार पर वो ये कह सकता है कि महीने, दो महीने, तीन महीने के भीतर भीतर मुझे इतना पैसा इस कंपनी से आने वाला है, मिलने वाला है। बड़ी कंपनी का बिल होने पर, साख वाली कंपनी का बिल होने पर बैंक भी इस बिल पर विश्वास करेंगे और उसके आधार पर उस व्यापारी को बैंक से उचित धनराशि मिल जाएगी।
बाद में उसको जब बैंक कंपनी से पैसा आएगा, बैंक अपना पैसा जितना निकालना है उतना निकाल करके रख लेगा, तो उनका कारोबार चलता रहेगा। साथियों, इसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि आपका जो पैसा रोटेट होना है, आपको जो अपने बिजनेस में पैसा लगाना है, उसकी कमी आपको नहीं होगी, आपका पैसा फंसेगा नहीं, आपकी कैश साइकिल टूटेगी नहीं। हालांकि आज इस अवसर पर मैं इस घोषणा के साथ बड़ी कंपनियों से भी आग्रह करूंगा कि लघु उद्योगों से जुड़े बिल जल्दी स्वीकारे जाएं और उनके भुगतान में देरी न हो।